नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजीज। तो basically clean science and technology के बारे में सबसे पहले मैं चर्चा इसीलिए करूंगा क्योंकि कंपनी के ऊपर जो बेस्ट पॉइंट मुझे देखने को मिला और जिस तरीके से कंपनी रिकवरी करना स्टार्ट किया है, तो अभी मुझे लगता है जो यू टर्न लेकर, तो यू टर्न लेकर कंपनी वापस जाएगा, क्योंकि कंपनी आज इस लेवल में है, एकदम डाउन साइड लेवल में है। यहाँ से कंपनी यू टर्न लेकर ऊपर जाने का कोशिश करेंगे, क्योंकि ये बताया जा रहा है कि लास्ट टू इयर्स में जो केमिकल सेक्टर का डिमांड खराब हो गया था वो अभी धीरे धीरे करके डिमांड, अ, ठीक हो रहा है और 2025 तक डिमांड पूरा का पूरा फुलफिल हो जाएगा। तो क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर सबसे पहले मैं टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स आपके साथ शेयर करूँ तो आपको देखकर लग रहा होगा कि कुछ ही खास परफॉर्मेंस नहीं हो रहा है। तो मैं ओवरऑल इस कंपनी के अगर टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो आप ध्यान से देखना, कंपनी इसके ऊपर एक बिग बाउंस होने का चांसेस है, क्योंकि कंपनी के ऊपर बिग फॉल हो चुके हैं। तो यहाँ से अगर बाउंस किया तो एक बड़ा सा यू टर्न पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। और करंट लेवल से अगर मैं टॉप लेवल तक देखूँ तो 100% का गेन मिलने का चांसेस है। अभी देखिए 100% का गेन मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो तो बात की बात है। फिलहाल के लिए जो मेरा स्विंग बेसिस ट्रेड है वो क्या एक्टिवेट हुआ है? बिल्कुल नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे एक रेंज बना था, यहाँ पे एक रेंज बना, जो रेंज कंटिन्यूसली बाइंग का रेंज है वो कुल मिलाकर 20% के आसपास बाइंग का रेंज बना। तो जब भी इस नीचे लेवल को टच करेंगे तो क्या बनेगा, तब बनेगा एंट्री, और इस हाई लेवल तक क्या बनेगा, इस लेवल तक बनेगा टारगेट। तो बेसिकली अच्छा खासा एक एंट्री और टारगेट लेवल यहाँ पे बनने जा रहा है। मुझे लगता है अच्छा खासा एक एंट्री और टारगेट लेवल यहाँ पे बनने का कोशिश करेंगे। तो जब एंट्री बनेगा तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, उससे पहले कुछ हिडन पॉइंट आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले इस कंपनी के ऊपर मैं पॉजिटिवली इसीलिए देखता हूँ क्योंकि कंपनी का कैपेक्स हाई लेवल में है। इस बार कंपनी कैपेक्स को 226 करोड़ तक लेके गए, जो पिछले सालों में 2023 में 170 करोड़ था, 2022 में एक सौ उनचालीस करोड़ था, 2021 में अस्सी करोड़ था, 2020 में 50 करोड़। मतलब कंपनी लगातार हर साल में खुद के कैपेक्स को बढ़ाते चले जा रहे हैं। तो जो कंपनी खराब टाइम में भी इतना ज़्यादा कैपेक्स को बढ़ा रहा है तो उस कंपनी में कुछ ना कुछ तो बड़ा होने का चांसेस है। और दूसरी बात, कंपनी के ऊपर जो अपडेट है उसके बारे में बात करो, R O C and R O E में कोई भी खराबी नहीं है, बेस्ट देखने को मिला। उसके साथ साथ कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी जीरो है और नेट प्रॉफिट मार्जिन बेस्ट है। तो मुझे लगता है इस सिचुएशन से कंपनी एक अच्छा खासा ग्रोथ कर पाएंगे। तो बहुत सारे दोस्त ने मुझे कमेंट्स किया, सर लास्ट अराउंड दो साल से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं हुआ, उल्टा मुझे बिग लॉसेस चल रहा है, तो मैं क्या करूं? देखिए, मैं एक बात आपको साथ शेयर कर सकता हूँ, कि मेरे इतने सालों के एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि मार्केट में आपको अगर कंपनी में परफॉर्मेंस अगर ठीक ठाक लगे, अगर उस सेक्टर में ग्रोथ होने का चांसेस ज़्यादा रहे और उस सेक्टर पूरा के पूरा इंडस्ट्रीज़ के स्लो डाउन के कारण गिरता रहे, तीन बात को याद रखना। पहले परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए और दूसरी बात इंडस्ट्रीज़ का अगर हर सारे इंडस्ट्रीज़ का ग्रोथ डाउन है, मतलब उस सेक्टर के पूरा का पूरा इंडस्ट्रीज़ में ग्रोथ डाउन है, अगर वो कंपनी नीचे चल रहा है। तीसरी बात उस कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ बहुत हाई पोटेंशियल में ऊपर जाने का कोशिश करेंगे। इस तरीके से तीन सिचुएशन अगर आपको दिखे तो जब भी आपको डिस्काउंट में कोई शेयर मिले तो वो आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी बन सकते हैं। आपको मैं ये नहीं कहूँगा कि आप इस कंपनी के ऊपर बाई करें सेल करें, ये आपके हक है, आप किस कुछ भी कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब है मैं इस तरीके से काम करता हूँ, मैं इस तरीके से काम करके करके ही अच्छा खासा पैसा कमाता हूँ। तो देखिए मैं जरूर कहूँगा जो क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में बात करूँ, जहाँ पे आप देख सकते हैं अगर टॉप लेवल से मैं ग्राउंड लेवल तक देखूँ तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कंपनी के ऊपर 50 परसेंट करेक्शन हो चुका है। तो कोई भी कंपनी के ऊपर अगर 50 परसेंट करेक्शन हो और कंपनी के इतने सारे पॉइंट्स पॉजिटिव हो तो वो कंपनी आज नहीं तो कल फिर से रिकवरी जरूर करेंगे, क्योंकि कंपनी वही लेवल में कंपनी आ चुके हैं जिस लेवल से कंपनी बिग बाउंस किया था, तो वही लेवल से फिर से कंपनी बिग बाउंस कर सकते हैं। तो मैं पहले बोल चुका हूँ करंट लेवल से अगर मैं टॉप लेवल तक देखूँ तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का गेन मिलने का चांसेस है। तो मैं तो इस कंपनी के ऊपर पॉजिटिव हूँ, आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है OLECTRA Greentech, one of my favourite company है, क्योंकि OLECTRA GREENTECH के ऊपर मैं फेवरेट इसीलिए बोल रहा बोलता हूँ क्योंकि चीज़ों को पहले समझिए। OLECTRA GREENTECH एक ऐसे कंपनी है जिसके ऊपर हर किसी का ट्रस्ट बिल्ड हो चुके हैं। जैसे आप खुद ही देख सकते हैं इन्वेस्टर, देखिए प्रोमोटर के बाद एफ और डी एस के पास जो होल्डिंग है उनमें से एफ के पास सबसे ज़्यादा होल्डिंग्स है, डी एस के पास कुछ होल्डिंग्स देखने को नहीं मिला, मगर पब्लिक के पास अच्छा खासा भर भर के माल है। तो अभी क्वेश्चन ये आ रहा है कि अगर कंपनी अच्छा है तो इंस्टीट्यूशन माल क्यों नहीं उठाया। पहली बात कंपनी चौदह हज़ार करोड़ की कंपनी है, एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है। दूसरी बात कंपनी का वैल्यूएशन थोड़ा सा हाई है, और तीसरी बात इस सेक्टर में बहुत ज़्यादा कंपटीशन भी है। फिर भी इस कंपनी सबसे पहले बिजनेस को इन, मतलब बिल्ड किया और वो भी इलेक्ट्रिक बसेस की दुनिया में, उसके साथ साथ इलेक्ट्रिक ट्रक्स भी कंपनी सबसे पहले लॉन्च किया। तो जो सेक्टर में कंपनी फर्स्ट काम करेंगे, जैसे टाटा मोटर इतना ग्रोथ क्यों हुआ, सत्तर रुपीज़ से आज हज़ार तक क्यों गया, उसके पीछे एक ही रीज़न है, वो रीज़न बेसिकली ईवीज के ऊपर सबसे पहले टाटा मोटर्स काम स्टार्ट किया। और इसी तरीके से OLECTRA GREENTECH भी बास मैन्युफैक्चरिंग बास मैन्युफैक्चरिंग में सबसे पहले स्टार्ट किया और ट्रक्स मैन्युफैक्चरिंग में, और वो भी ईवीज के ऊपर वो फर्स्ट काम किया, और इसीलिए इस कंपनी के ऊपर सबसे ज़्यादा ग्रोथ एंड बूस्ट मिल रहा है। तो कहने का मतलब है कि इस कंपनी के ऊपर चीज़ों को पहले समझिए।
कि जो लोग सोच रहे हैं कि क्या उस कंपनी में सही में ग्रोथ है, क्या सही में दम है, उसके लिए बता दूं कंपनी देखिए इस बार हाईएस्ट कैपेक्स को इंक्रीज किया, जो लास्ट टू ईयर से भी ज़्यादा है। कंपनी का पहले कैपेक्स था कितना, अराउंड 65 करोड़, इस बार बढ़ के 80 करोड़ के आसपास बन चुके हैं। अभी मज़ेदार बात आपको बता दूं, कंपनी का आर ओ सी आर ओ ई में दम है, दम तो थोड़ा सा थोड़ा करके बढ़ रहा है, उतना ज़्यादा दम नहीं था, दो परसेंट के आसपास, चार परसेंट के आसपास था। आज बढ़ के आर ओ ई सात साढ़े सात परसेंट बन चुके हैं एंड आर ओ सी बढ़ के तेरह परसेंट हो चुके हैं। और नेट प्रॉफिट मार्जिन जो है वो बढ़ के कितना हो चुके हैं, दो परसेंट से छः परसेंट, मतलब पॉजिटिवली कंपनी ग्रोथ कर रहा है। और कंपनी का कर्जा एकदम ना के बराबर है। हाँ, इस बार थोड़ा सा कर्जा लिया गया, उस कर्जे को वो इजीली मिटा सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए बैलेंस शीट में देखेंगे तो कंपनी इस बार 121 करोड़ का कर्जा लिया, जो कंपनी के हाथ में जो कैश है उसी कैश से ही कंपनी इजीली मिटा सकते हैं। हाथ में कितना कैश है, 175 करोड़। तो सारे चीज़ यही बता रहे हैं कि कंपनी में बूस्ट होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। और तीसरी बात, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो इसलिए इसका फिक्स्ड एसेट बनना चाहिए। क्या फिक्स्ड एसेट बढ़े? हाँ बिल्कुल बढ़ा, क्योंकि पिछले बार 65 करोड़ का फिक्स्ड एसेट था, वो इस बार बढ़ के 79 करोड़ बन चुके हैं। मतलब बेस्ट तरीके से फिक्स्ड एसेट यहाँ पे देखने को मिला। अभी इस कंपनी के ऊपर मेरे जो ओपिनियन है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहली बात, कंपनी के ऊपर एक रेंज ट्रेड बना है, एक कंटिन्यूसली बाइंग का रेंज बना करीबन 31 परसेंट। तो मैं इंतजार कर रहा हूँ, अगर इस नीचे लेवल को टच करे तो मैं एंट्री लूंगा, इस हायर लेवल तक मेरा टारगेट रहेगा। मगर मुझे नहीं लग रहा कि इतना आसानी से वो टारगेट अचीव करेंगे। उसके लिए शायद यहाँ पे कप विद हैंड पैटर्न्स बनने जा रहा है। इस कप विद हैंड पैटर्न्स बनने के बाद यहाँ पे ब्रेकआउट होने का कोशिश करेंगे और ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे एक अच्छा खासा एंट्री मिल सकता है। बाकी आपकी क्या राय है इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है KPI ग्रीन एनर्जी। तो basically KPI green energy India के एक पॉपुलर कंपनी बन चुके हैं, क्योंकि इस कंपनी का जो ग्रोथ है, जिस इंडस्ट्री इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं उसका ग्रोथ और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है, क्योंकि गवर्नमेंट का टारगेट है 500 गीगावाट टोटल प्रोजेक्ट बनाएंगे 2030 के अंदर। तो अभी कितना गीगावाट का प्रोजेक्ट बन चुका है? अभी भी 200 गीगावाट का भी प्रोजेक्ट नहीं बना है, और वो भी सोलर और सॉरी रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर। तो सोचिए कितना बड़ा अभी भी गैप है, कितना बड़ा अभी भी गैप है, और इस गैप को फिलअप करना पड़ेगा सरकार को छः साल के अंदर अंदर, क्योंकि सरकार का टारगेट है 2030 के अंदर अंदर इसको कंप्लीट करेंगे। तो सॉरी सोचिए 300 मेगावाट से भी ज़्यादा अगर प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया जाए तो इस सेक्टर में कितना ग्रोथ होने वाला है। सिर्फ 200 मेगावाट का प्रोजेक्ट ही कंप्लीट हुआ, उसमें से ही कंपनी कहाँ से कहाँ तक पहुंच चुके हैं। आपको मैं एक बार चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ, आप देखकर हैरान हो जाएंगे। इस कंपनी कोविड के टाइम के बाद लिस्टिंग हुआ और इसका प्राइस था अराउंड फोर्टी एट रुपीज़, और आज कहाँ पे है? आज कंपनी का प्राइस है वन सॉरी टू थाउजेंड के ऊपर कंपनी हाई किया। फिलहाल के लिए जो सिचुएशन है उस सिचुएशन के बारे में बात करूँ तो कंपनी के ऊपर शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना था, ब्रेकआउट किया, रिटेस्ट किया, तब एंट्री बना और उसके बाद हाई लेवल तक टारगेट रहेगा। हाई लेवल तक टारगेट का मतलब क्या है, कंपनी का जो टारगेट रहेगा मेरा बाईस परसेंट के आसपास, क्योंकि ये जो पैटर्न्स बना है इस पैटर्न्स के कप के जो साइज है, सॉरी हेड का जो साइज है, उसी बेसिस में मैं टारगेट लेने वाला हूँ। तो इस पैटर्न्स को मैं फॉलो करके चलता हूँ हमेशा। इस पैटर्न्स के बेसिस में मैं बहुत बार काम भी किया।
और जो लोग इस पैटर्न्स को फॉलो करते हैं, जो लोग इस पैटर्न्स को वॉच करते हैं, जरूर स्टडी करना। और एक, एक अपडेट में और भी आपके साथ शेयर करूंगा। यहाँ पे देखिए कंटिन्यूसली बाइंग का जो रेंज बना वो 20% नहीं बना, क्योंकि मुझे एक दोस्तों ने कमेंट किया सर क्या पहले 20% का रेंज बना है, आप जरूर एक बार मेंशन करना। बिल्कुल नहीं बना। यहाँ पे जो बाइंग का रेंज बना वो करीबन 17% बना, तो इसलिए मैंने इस स्ट्रेटजीज को यूज़ नहीं करूंगा, मैं कप विथ हैंडल पैटर्न्स को ही यूज़ करूंगा। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर, अ, बेसिकली जो अपडेट है वो मैं आपके साथ शेयर करूँ, सिर्फ एक ही अपडेट में आपके साथ कंटिन्यू करूंगा। देखिए इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट एक भी नहीं कर रहा था। आज एफ आई एस अच्छा खासा होल्डिंग बढ़ा दिए और डी एस के पास भी छोटे मोटे होल्डिंग है, बाकी पब्लिक और प्रमोटर के पास ही होल्डिंग है। हाँ, कुछ वीकनेस पॉइंट तो है ही। जैसे वीकनेस पॉइंट के बारे में बात करूँ तो कंपनी के ऊपर जो, अ, आर ओ सी आर ई है वो देखेंगे तो वो तो आपको बेस्ट दिखेगा, मगर सबसे खतरनाक बात यही है कि कंपनी के पास 2% का कर्जा है। 2% का कर्जा मतलब बहुत रिक्सी जगह पे कंपनी खड़ा हुआ है। आज कंपनी का प्रोजेक्ट मिला है, आज कंपनी का टेंडर मिला है तो ठीक है, कल अगर टेंडर मिलना बंद हो गया, कंपनी का कोविड के जैसे सिचुएशन मार्केट में आ गया, तो कंपनी का तो हालत बिगड़ जाएगा, कंपनी एक बिग क्रैश आपको दिखाएगा। तो इसके लिए तैयार रहना, इसके लिए, अ, आप, अ, जरूर इस कंपनी के ऊपर डीपली रिसर्च करके काम करना। तो नेक्स्ट कंपनी उसके बारे में बात करूँ, कंपनी के नाम है PBB infra limited. Basically company एक छोटा कंपनी है, फिर भी कंपनी SPLIT एंड डिविडेंड देने का अनाउंसमेंट किया। तो फाइनली कंपनी का जो डिविडेंड है वो जल्द से जल्द मिलेगा। उससे पहले कंपनी यहाँ पे देख सकते हैं SPLIT का डेट अनाउंसमेंट कर चुके हैं। तो SPLIT कंपनी, सॉरी माफी चाहता हूँ, SPLIT नहीं BONUS का डेट अनाउंसमेंट कर चुके हैं। Company one is to five ratio का BONUS देने वाला है, मतलब हर 5 शेयर के बदले कंपनी आपको एक शेयर देने वाला है। और सॉरी पहले एक शेयर दे चुके हैं तो BONUS दे चुके हैं। अभी कंपनी के अनाउंसमेंट जो आ रहा है वो SPLIT का, तो SPLIT जल्द से जल्द आएगा, तो जब आएगा मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो इस वीडियो में जो जानकारी आपको मिला वो टोटली एजुकेशन पर्पस में था। मेरे तरफ से कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर काम करना है तो सारी चीज़ों को समझ कर सीख कर काम करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।